अगर आपके पास गाड़ी है और आप नेशनल हाईवे से सफर करते हैं तो टोल टैक्स देना पड़ेगा और टोल टैक्स देने के लिए अपनी गाड़ी में फास्ट टैग लगाना होगा फास्टेग लगा लेने से आपको भूत पर गाड़ी रुपना नहीं पड़ता है क्योंकि टोल टेक्स का कैश्लिस पेमेंट हो जाता है इस कैश्लिस पेमेंट के लिए आपको अपने फास्टेग के वालेट में ठीक उसी तरह पैसे डालने होते हैं जैसे आप अपना मोबाइल रिचार्ज करते हैं लेकिन ये प्रोसेस थोड़ा बात का है उससे पहले आएए ये जान लेते हैं कि आप अपने गाड़ी के लिए फास्टेग कैसे खरीदें हम इस वीडियो में ICICI Bank के जलिए और नाइन फास्टेग खरीदने का तरीका बताएंगे ICICI Bank से फास्टेग खरीदने के दो रास्ते हैं पहला रास्ता उन लोगों के लिए है जो ICICI Bank के कस्टमर है उनके लिए ये प्रक्रिया काफी आसान है और दूसरा रास्ता आम लोगों के लिए है उन्हें अपने पते और पहचान का सबूत देना होता है आए सबसे पहले जानते हैं कि ICICI Bank के कस्टमर कैसे फास्टेग खरीद सकते हैं ICICI Bank के ग्रहक के लिए फास्टेग खरीदने के दो तरीके हैं पहले तरीके में वो Net Banking का यूज़ करके फास्टेग खरीद सकते हैं लेकिन इसके लिए उन्हें कम्प्यूटर या लैप्टॉप का इस्तिमाल करना होगा क्योंकि अगर वो Mobile पर Net Banking की विफसाइट खोलेंगे तो वहां उन्हें फास्टेग खरीदने का आप्शन नहीं मिलेगा हाला कि अगर आपके पास PC नहीं है तो फिर आप दूसरे तरीके का इस्तिमाल करें इसके लिए आपको अपने स्मार्ट फोन में iMobile एप डाउनलोड करना होगा हम आपको दूसरे तरीके से फास्टेग खरीदने का प्रोसेस बताएंगे अगर आपके पास लैप्टॉफ या कम्प्यूटर है तो आप अपने ICICI Bank के Net Banking Portal में लॉगिन कर ले लॉगिन करने के बाद आपके सामने डेशबोर्ट आएगा इस डेशबोर्ट के मेनू बार में आपको पेमेंट और ट्रांसफर वाले लिंक पर क्लिक करना है इसे क्लिक करते ही आपके सामने एक ड्रॉफ डाउन मेनू खुलेगा उसमें By Fast Tag का लिंक भी दिखेगा उस पर क्लिक कर दें इसके बाद आपके सामने FastTag खरिदने का फॉर्म दिखेगा इस फॉर्म में आपको अपनी गाड़ी का डिटेल देना होगा जैसे गाड़ी का नंबर, कंपनी और मॉडल इसकी अलावा आपको अपना मोबाइल नंबर और इमेल एड्रेस भी भरना होगा आखिर में आप बैंक एकाउंट नंबर सेलेक्ट कर लिजिए इसी फॉर्म में आपको ये भी दिखेगा कि FastTag के लिए कितना चार्ज लगेगा और इसका ब्रेकप क्या है फिलाल ICICI बैंक 500 रुपे में FastTag दे रहा है इसमें से 200 रुपे सेक्योर्टी डिपोजिट है और 200 रुपे का रिचार्ज होता है बाकी करीब 100 रुपे ICICI बैंक अपना चार्ज काट लेता है इस फॉर्म को प्रोसीट करने के बाद आपके सामने एक बार फिर चार्जिस का डिटेल आता है इसे देखकर आपको कन्फर्म करना है ध्यान रखिए आपके कन्फर्म करते ही आपके खाते से पेमेंट हो जाएगा इसके बाद और कोई स्टेप नहीं है इस पेमेंट के करीब एक हफते की अंदर आपके घर पर FastTag पहुँच जाएगा ICICI Bank के Mobile App iMobile के जर्ये FastTag कैसे खरीदा जा सकता है इसके लिए आपको सबसे पहले iMobile App में लॉग इन करना होगा लॉग इन करने के बाद पहले ही पेज में आपको शॉप पर टैप करना होगा यहाँ टैप करते ही आपके सामने कई आप्शन दिखेंगे इसमें से आपको FastTag चुनना है अगले पेज में आपको अपनी गाड़ी का डिटेल डालना होगा और उसके बाद आपको पेमेंट एमाउंट कन्फर्म करना होगा इसके लिए आपको ICICIBank.com पर जाना होगा वहाँ मेनु बार में प्रोडक्ट्स पर करसर ले जाएं करसर ले जाते ही नीचे आपके सामने कई ऑप्शन आ जाएंगे उनमेंसे काड़ पर क्लिक करें इसके बाद एक नया पेज खुल जाएगा नय पेज के मेनु बार में आपको prepared काड़ पर क्लिक करना है अगले पेज में आपको मेनु बार में मोर पर करसर ले जाना है जैसे ही आप वहाँ करसर ले जाएंगे आपको सामने ही Fast Tag का आप्शन दिखेगा आप उस पर तुरंट क्लिक कर दें अब आपके सामने Fast Tag की धेर सारी जानकारी आ जाएगी उसी के बीच आपको Apply Online का मटन दिखेगा उस पर क्लिक कर दिजे अगले पेज में आपको अपने बारे में जानकारी देनी होगी इसकी अलावा आपको अपनी पहचान का सबूत देना होगा पहचान के लिए आप Driving License, Water ID, PAN या फिर Passport में से कोई एक Option चुन सकते हैं आप जिस भी Option को चुनेंगे उसकी इमेज आपको अपलोड करनी होगी ध्यान रखिए आप PDF कॉपी नहीं अपलोड कर सकते हैं इमेज अपलोड करने के बाद आप Continue पर क्लिक करें अगले पेज में आपको अपनी गाड़ी के बारे में जानकारी देनी होगी इतना ही नहीं आपको अपनी गाड़ी के रजिस्टेशन की कॉपी भी अपलोड करनी होगी रेजिस्ट्रेशन की कॉपी में गाड़ी नंबर, इंजन नंबर और चेजिस नंबर साफ साफ दिखनी चाहिए इसकी बाद आपको कुल 500 रुपए का पेमेंट करना होगा पेमेंट करने के लिए आप डेविट कार्ड, क्रेडिट कार्ड का इस्तिमाल कर सकते हैं इसकी अलावा आप यूपी आई या नेट बैंकिंग का भी यूज़ कर सकते हैं ध्यान रखिए इस पेमेंट के लिए आईसी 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 आई बैंक कन्वीनियन्स चार्ज भी लेगा हालाग ये बहुत जादा तो नहीं है पेमेंट मिलने के बाद आईसी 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 आई बैंक आपके डॉक्यूमेंट्स को जाचेगा और अगर सब सही रहा तो दस दिन के अंदर पास्ट टैग मिल जाएगा लेकिं अगर कहीं दिक्कत हुई तो आपका एप्लिकेशन कैंसिल हो जाएगा और आपका पैसा लोट जाएगा तो यह तरीका था आईसी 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 आई बैंक के जरिये फास्ट टैग खरीग मुझे उमीद है कि आपको इस जानकारी से जरूर फैदा हुआ होगा ऐसे और वीडियोज देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हाँ बैल आइकान को जरूर टैप कीजिए इससे आप सबसे पहले वीडियोज देख सकते हैं